इस्राइल और हमास के भी जंग में अब पुरा मिडिलीस्ट बारूत के धेर पर बैठा हुआ है एक नई जंग कभी भी शुरू हो सकती है जो कि वर्ल्ड वार जितनी भयानक हो सकती है नौ महीने से जारीस युद्ध में हर दिन कुछ नया और भयानक देखने को मिलता है इस्राइली सेना की भीषण कारवाई ने हमास को दहला कर रख दिया है लेकिन अब इस्राइल को जवाब देने के लिए तुर्की ने तयारी कर ली है इस्राइल के आयरन डोम का जवाब देने के लिए तुर्की नया हथियार तयार कर रहा है दरसल तुर्की ने इस्राइल के आयरन डोम के जवाब में स्टील डोम से देने वाला है तुर्की ने घरेलू रूप से विक्सित वायू रक्षा प्रणाली की योजना की घोशना की है तुर्की ने अपने इस नय हथियार को स्टील डोम का नाम दिया है इंस्ताम्बूल इस्थित समचार पत्र डेली सबा ने इस बात का खुलासा किया है तुर्की ने महक्त्व कांग्शी स्टील डोम पर योजना को हरी जंडी दे दी है स्टील डोम सिर्फ एक सिस्टम नहीं बलकि सिस्टम की एक प्रणाली है ये सेंसर, कम्यूनिकेशन, मॉड्यूल, कमांड और कंट्रोल स्टेशन, AI संचाली तुप करणों को मिला कर हवाई खत्रों के लिए एक धाल बनाता है इरान ने पुतिन को भी टेंशन दे दी है दोनों देशों के बीच S-400 मिसाइल डील खत्म हो गई है 2.5 बिलियन डॉलर की रूसी S-400 मिसाइल प्रणाली अतनराश्ट्रिय तनाव का कारण है ये निर्णे तुर्की द्वारा अपने नैटो सहयोगियों और रूस के भी जटिल राजनेतिक रिष्टों को उजागर करता है करता है करता है